सर कई बार चार्ट पे हमने देखा कि पांचवी लेग लगने के बाद भी स्टॉक वहीं पे काम करता हुआ दिखता है, वो क्यों दिखता है? वो आज के इस video में आपको सारे क्वेश्चन जो है उसके आंसर मिल जाने हैं। तो बने रहिए मेरे साथ आखिर तक। मैं हूं आपका दोस्त vm और आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं मार्केट सीक्रेट सीरीज पार्ट 18 आपकी अपनी YouTube channel verified market waves के जरिए। तो करेक्टिव पार्ट के तीसरे चरण में आज हम आखिरी करेक्टिव पैटर्न्स लेने वाले हैं, जिसका नाम है Reverse Symmetrical Triangle. ये ट्रायंगल कैसा दिखता है, किस तरीके से इसके ऊपर हमें काम करना है, ये सारी चीजों की बात जो है वो हम इस video के अंदर करने वाले हैं। तो बने रहिए आखिर तक बिना video को स्किप किए बगैर। चलिए चलते हैं अपने symmetrical triangle, reverse symmetrical triangles के अंदर कैसा दिखता है चार्ट के ऊपर। तो कोई बुलिश ट्रेंड रहेगा, उसके बीच में आपको ए, बी, सी, डी और ई देखने को मिलेगा और सारी लेग जो है वो एक दूसरे के हाई और लो दोनों काटती हुई दिखेगी। तो उसकी वजह से आपको सबसे ज्यादा कंफ्यूजन होता है। आपको लगेगा यहाँ पे पांचवा लेग लग गया लेकिन वो नहीं लगाएगा, यहाँ पे पांचवा लग गया लेकिन वो भी पांचवा लेग नहीं होगा, क्योंकि आपका ये पूरा पैटर्न जो है उसे बोला जाता है Reverse Symmetrical Triangle. इसके अंदर अगर आप ट्रायंगल के अंदर ट्रेंड लाइन लगाओगे तो आपको पता चलेगा कि ये ट्रेंड लाइन जो है वो नीचे जा रही है, ये ट्रेंड लाइन जो है वो ऊपर जा रही है। मतलब आपकी ट्रेंड लाइन जो है उसका मुख जो है वो खुल रहा है, और अगर इसका मुख खुल रहा है उसका मतलब ये है कि आपका ये जो ट्रायंगल बन रहा है वो एक Reverse Symmetrical Triangle है। इसे एक्सपेंडेड ट्रायंगल भी बोला जाता है। ओके, समझ में आई कैसा दिखता है? इसमें ई लेग लगने के बाद वापस दोबारा से ये ऊपर जाता है और ऊपर की ओर बढ़िया से फिफ्थ लेग लगाता है। बियरिश ट्रेंड में कैसा दिखेगा? मान लो कि यहाँ पे कोई नीचे की ओर ट्रेंड चल रहा था, उसके बीच में कुछ इस तरीके से बनेगा ये ए, बी, सी, डी और ई। और जैसे ही आप ट्रेंड लाइन लगाओगे आपको पता चलेगा कि ये ट्रेंड लाइन भी दोनों तरफ से खुलती है, इसका मुख खुला हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये एक Reverse Symmetrical Triangle. जब भी ई लगेगा उसके बाद जो है वो आपका प्राइस नीचे आना स्टार्ट हो जाएगा। समझ में आई? इसका स्ट्रक्चर क्या होता है?
इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो आपको चार्ट के ऊपर कुछ इस तरीके से दिखेगा। मानो कि डेली में आपको दिख रहा है कि A B C D E कुछ इस प्रकार से बना है, लेकिन आप इसको अगर छोटी टाइम फ्रेम पे देखने जाओगे तो आपको पता चलेगा कि इसके अंदर तीन लेग थे, इसके अंदर भी तीन लेग थे, यहाँ पर भी आपको तीन लेग देखने को मिलेंगे, डी में भी आपको तीन लेग और ई के अंदर भी आपको तीन लेग जो है वो देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप छोटी टाइम फ्रेम पे देखने जाओगे तो आपको पता चलेगा कि ये पूरा जो बन रहा है वो एक ट्रायंगल है और उसे बोला जाता है Reverse Symmetrical Triangle. बहुत ही कम बार देखने को मिलता है, लेकिन जब भी देखने को मिलता है तो ये एक बहुत ही बढ़िया और प्यारा पैटर्न है। मुझे सबसे ज़्यादा पसंद अगर कोई ट्रायंगल है तो वो ये है, क्योंकि इसके अंदर फिफ्थ लेग जो जब भी लगती है तो वो थोड़ी सी बड़ी होती है। ओके, बियरिश ट्रेंड में कैसा दिखता है? बियरिश ट्रेंड के अंदर आपको ये तीन लेग में ही देखने को मिलेगा। कोई भी ट्रायंगल ले लो, अभी तक के सारे ट्रायंगल्स के अंदर आपने देखा कि सारे ट्रायंगल्स के अंदर A B C D E पांचों लेग के अंदर तीन तीन का ही स्ट्रक्चर होता है। ओके, तो जब भी ट्रायंगल बनेगा तीन लेग का स्ट्रक्चर होगा। समझ में आई बात? अगर वो एंडिंग डायगोनल या लीडिंग डायगोनल भी होगा ना तो उसके अंदर भी तीन तीन का स्ट्रक्चर होगा। तो यहाँ पे भी आपको तीन लेग देखने को मिलेंगे, बी में भी तीन हो गए, सी में भी तीन हो गए, डी में भी तीन दिखेंगे, ई में भी तीन दिखेंगे। कुछ इस तरीके से आपका जो कंप्लीट ट्रायंगल है वो देखने को मिलेगा। देख लेते हैं साइकिल के अंदर कहाँ पे दिखते हैं ये ट्रायंगल। साइकिल्स के अंदर ट्रायंगल कहाँ पे दिखते हैं? तो मान लो कि ये अपना कोई बुलिश साइकिल है वन टू थ्री फोर फाइव वाला, ओके, उसके अंदर ट्रायंगल्स जो है वो सबसे ज्यादा बार फोर्थ में देखने को मिलते हैं। टू में भी हो सकते हैं, बी में भी हो सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा फोर्थ में देखने को मिलते हैं कुछ इस प्रकार से। जो ये पूरा करेक्शन बनेगा ना उसमें यहाँ पे आपको लगेगा कि तीसरे का हाई कट गया, फिफ्थ लग गया, लेकिन वो फिफ्थ नहीं होगा। यहाँ पर भी आपको लगेगा कि डी का जो हाई लगा है वो भी फिफ्थ जैसा दिख रहा है, मतलब फिफ्थ के आसपास जो है वो कई बार हाई लगा है। उस टाइम पे समझ जाना कि ये कोई ट्रायंगल बना रहा। जैसे ही ये करेक्शन खत्म होगा उसको बोला जाएगा फोर, और उसके बाद आपको वापस दोबारा से स्टॉक जो है वो ऊपर जाता हुआ दिखेगा और फिफ्थ लगाए। जैसे ही फिफ्थ कंप्लीट होगा उसका करेक्शन स्टार्ट हो जाएगा।
ओके, तो कुछ इस तरीके से आपको जो है वो Reverse Symmetrical Triangle देखने को मिलता है। बियरिश ट्रेंड में कैसे दिखता है, तो बियरिश ट्रेंड के अंदर आपका ये पूरा स्ट्रक्चर रहेगा। टू में भी देखने को मिल सकता है, बी में भी देखने को मिल सकता है। ये बात आपको कंप्लीट कर लेनी है कि कोई भी करेक्टिव लेग लग रही होगी वहां पे कोई भी करेक्टिव पैटर्न बन सकती है। फोर्थ के अंदर सबसे ज्यादा बार देखा जाता है, इसलिए हम फोर्थ की चर्चा कर लेते हैं। यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगा A B C D E, ये पूरा करेक्शन जो है उसको बोला जाएगा फोर्थ लेग। और ये फोर्थ लेग लगने के बाद जो है वो वापस दोबारा से आपका फिफ्थ लेग आए और उसके बाद ए बी सी का करेक्शन स्टार्ट हो जाएगा। तो कुछ इस प्रकार से Reverse Symmetrical Triangle जो है वो बनता है और इसके ऊपर कैसे काम करना है वो हम अगले आने वाले video में चर्चा करेंगे। सारी पैटर्न्स के ऊपर किस तरीके से हमें एंट्री करना है, किस तरीके से स्टॉप लॉस लगाना है और किस तरीके से एग्जिट करना है, उन सारी बातों की चर्चा हम आने वाले video में करेंगे। अगर आपको ये video पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे बताना मत भूलिएगा कि आपको ऐसी पैटर्न किसी चार्ट के ऊपर कभी दिखी है क्या। अगर दिखी है तो उस चार्ट का नाम बताइए और उस चार्ट के अंदर आपका जो भी पैटर्न बना है वो मुझे व्हाट्सअप कीजिए। कमेंट में मुझे बताइए कि कौन से स्टॉक के अंदर इस तरीके का पैटर्न बना है। और अगर आप चैनल पर नए जुड़े हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले हर video की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।